हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, staff selection commission यानी कि ssc ने combined higher secondary level CHSL 10+2 examination 2021 के tier 1 का टेंटेटिव answer Key और कैंडिडेट्स response sheet ये दोनों ही अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर अपलोड कर दिया है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि आप अपना answer key किस तरह से चेक करोगे, आप अपना response sheet किस तरह से डाउनलोड करोगे और अगर आप अपने answer key या response sheet से संतुष्ट नहीं हो और आप representation सबमिट करना चाहते हो तो आप representation किस तरह से सबमिट करोगे और कब से कब तक सबमिट करोगे। अगर आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहे हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यही वो नोटिस है जिसमें ssc ने इस एग्जाम से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस दिए हुए हैं। इसके साथ ही answer key चेक करने का, response sheet डाउनलोड करने का और representation सबमिट करने का लिंक भी इसी नोटिस में दिया हुआ है। तो इस नोटिस में सबसे पहले ssc ने ये बताया है कि combined Higher secondary level यानी कि CHSL 10+2 examination को 24 मई 2022 से लेकर 10 जून 2022 तक कंट्री के डिफरेंट डिफरेंट सेंटर में कंडक्ट करवाया गया था। इसके बाद ssc ने इस नोटिस में बताया है कि response sheet और टेंटेटिव answer key ये दोनों ही नीचे दिए हुए लिंक पर अवेलेबल है। कैंडिडेट्स अपना रजिस्ट्रेशन, लॉगिन आईडी और पासवर्ड का यूज करके नीचे दिए हुए लिंक के हेल्प से लॉगिन कर सकते हैं। इस नोटिस के नीचे आपको अभी एक लिंक दिखेगा और उसी लिंक के सहायता से ऊपर जो भी बताया गया है वो सारा काम आप कर सकते हो और किस तरह से करना है वो मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। इसके बाद इस नोटिस में बताया गया है कि अगर आप अपना representation सबमिट करना चाहते हो तो 22 जून 2022 के रात के 8 बजे से लेकर 27 जून 2022 के रात के 8 बजे तक हर एक क्वेश्चन आंसर चैलेंज करने के 100 रुपये का पेमेंट करके आप ऑनलाइन representation सबमिट कर सकते हो। इसके साथ ही यह भी बताया गया है कि 27 जून 2022 के रात के 8 बजे के बाद जो भी representation रिसीव होंगे उस पर ssc के तरफ से कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो अगर आप representation सबमिट करना चाहते हो तो इस दिए हुए डेट और टाइम के अंदर ही पेमेंट करके ऑनलाइन representation सबमिट कर सकते हो। इसके बाद ssc ने सभी कैंडिडेट्स को यह भी कहा है कि वे अपने response sheet का एक प्रिंट आउट लेकर रख लें, क्योंकि ऊपर दिए हुए डेट और टाइम के बाद आपका response sheet ssc अपने वेबसाइट से हटा देगा। इसके बाद आप अपने response sheet का प्रिंट आउट नहीं ले सकते हो। इसके बाद इस नोटिस में नीचे एक लिंक दिया हुआ है और ये लिंक वही लिंक है जिसके बारे में मैंने आपको पहले ही बताया है। इसी लिंक के हेल्प से आप अपना response sheet डाउनलोड कर सकते हो, अपना टेंटेटिव answer key चेक कर सकते हो और आप अपना representation सबमिट कर सकते हो। तो चलिए आपको बताते हैं कि आप अपना answer key किस तरह से चेक करोगे। answer key चेक करने के लिए आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। यहाँ से तो आप इस लिंक पर क्लिक नहीं कर सकते हो क्योंकि ये संभव नहीं है, इसलिए मैंने इस लिंक को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डालकर रखा है। answer key चेक करने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करोगे, आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे। इस पेज पर आने के बाद आप देखोगे कि आपको अपना एग्जाम सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है। तो आप यहाँ पर combined higher secondary 10+2 level examination 2021 tier 1 इस एग्जाम को सेलेक्ट कर दें और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर सबमिट लिखा हुआ बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आप फिर से एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और यहाँ पर आपको हरा कलर में क्लिक here लिखा हुआ देखने को मिलेगा। आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे, फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे। यहाँ आपको कैंडिडेट लॉगिन लिखा हुआ देखने को मिलेगा। इसके नीचे आपको रोल नंबर जो कि एडमिशन सर्टिफिकेट में था उसे एंटर करना है। रोल नंबर एंटर करने के बाद आपको अपना पासवर्ड एंटर करना है। रोल नंबर और पासवर्ड एंटर करने के बाद नीचे आपको लॉगिन लिखा हुआ देखने को मिल रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने आपका सारा डिटेल्स खुलकर आ जाएगा और इसके नीचे आपको अपना answer key भी देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसका प्रिंट आउट लेना चाहते हो तो इसका भी ऑप्शन आपको इसी पेज पर देखने को मिल जाएगा। और अगर आप representation सबमिट करना चाहते हो तो इसी पेज के हेल्प से आप अपना representation भी सबमिट कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।